स्वागत है आपका Tandurust Jeevan चैनल पर। आज बात करेंगे प्रेग्नेंसी के चौथे महीने की, यानी कि गर्भावस्था के 14 से 17 हफ्ते की। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नई है तो सब्सक्राइब कर लें। प्रेग्नेंसी का चौथा महीना शुरू होने के साथ ही आप प्रेग्नेंसी की दूसरी तिमाही में पहुँच जाती हैं। प्रेग्नेंसी के चौथे महीने तक पहुँचते पहुँचते जी मिचलाना व उल्टी आने जैसे लक्षण कम होने लगते हैं और एनर्जी महसूस होने लगती है। ऐसे में थकावट और सुस्ती आदि बहुत कम दिखाई देती है, लेकिन इस दौरान हार्मोनल बदलावों के कारण सीने में जलन, अपच, कब्ज, स्किन में बदलाव, ब्रेस्ट व पेट के आसपास खुजली, मसूड़ों व नाक में सूजन, भूख बढ़ना जैसे लक्षण दिखने लगते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे चौथे महीने में गर्भस्थ शिशु के विकास की। दोस्तों, प्रेग्नेंसी के चौथे महीने में गर्भस्थ शिशु की लंबाई करीब साढ़े पाँच इंच और उसका वेट लगभग 112 ग्राम के करीब हो जाता है, जबकि चौथे महीने के आखिर तक शिशु का वज़न बढ़कर 135 ग्राम तक भी पहुँच सकता है। इस दौरान हालाँकि शिशु की स्किन अभी पतली, गुलाबी और पारदर्शी है, लेकिन उसकी हड्डियाँ मजबूत होना शुरू हो जाती हैं। अब शिशु के कानों का विकास शुरू हो जाता है और वह कुछ आवाज़ें भी सुन सकता है। इस महीने से शिशु के सिर, भौं और पलकों के बाल आने शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, प्रेग्नेंसी के चौथे महीने में गर्भस्थ शिशु का विकास तेज़ी से होता है, इसलिए ऐसे में आपको अपने खान पान की ओर भी विशेष ध्यान देना चाहिए। ऐसे में अपने भोजन में दूध, दही, पनीर, दलिया, ओट्स, दालें, सोयाबीन, पालक, हरी पत्तेदार सब्जियां और ताज़े फल ज़रूर शामिल करें। अगर आप नॉनवेज हैं तो अंडे, चिकन व मछली का सेवन भी आप कर सकती हैं। ऐसे में मैदे से बनी चीज़ें, जंक फूड, चाइनीज़ फूड व बाहरी भोजन खाने से बचें व ज़्यादा कॉफ़ी या चाय का सेवन भी ना करें। इस दौरान आप खूब पानी पिएं और ख़ुद को हाइड्रेट रखें। कोशिश करें कि एक दिन में कम से कम आठ से दस गिलास पानी ज़रूर पिएं। अब बात करेंगे प्रेगनेंसी के चौथे महीने में आपको किन बातों का ध्यान ज़रूर रखना है। दोस्तों, इस दौरान गर्भ में शिशु का विकास तेज़ी से हो रहा होता है, इसलिए ऐसे में प्रॉपर आराम ज़रूर करें और आठ घंटे की नींद ज़रूर लें और बाईं करवट में लेटें, क्योंकि इससे ब्लड फ्लो ठीक बना रहता है और गर्भ में शिशु का विकास भी सही ढंग से हो पाता है। आप अपनी सुविधा के लिए दोनों पैरों के बीच तकिया भी लगा सकती हैं। अगर आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी चल रही है और कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है तो प्रेगनेंसी के चौथे महीने में आप शारीरिक संबंध भी बना सकती हैं।
दोस्तों, प्रेग्नेंसी के चौथे महीने में अपनी बॉडी को फिजिकल एक्टिव रखने के लिए रोज़ाना सुबह शाम कम से कम 25 से 30 मिनट की पैदल सैर ज़रूर करें। आप चाहे तो योगासन व हल्की फुल्की एक्सरसाइज भी कर सकती हैं, लेकिन अगर आप प्रेगनेंसी के दौरान की जाने वाली एक्सरसाइज के बारे में नहीं जानती तो आपके लिए पैदल सैर करना ही सबसे बेस्ट एक्सरसाइज है। दोस्तों, प्रेगनेंसी के चौथे महीने में डॉक्टर से प्रॉपर चेकअप भी ज़रूर करवाएं और इस महीने डॉक्टर आपका वेट चेक कर सकती हैं, ब्लड प्रेशर की जांच कर सकती हैं, शुगर व प्रोटीन के लेवल के लिए यूरिन टेस्ट कर सकती हैं, ब्लड में हीमोग्लोबिन का लेवल चेक कर सकती हैं और शिशु के दिल की धड़कन की जांच भी कर सकती हैं। गर्भस्थ शिशु की लंबाई और ग्रोथ की जांच के लिए डॉक्टर आपको अल्ट्रासाउंड करवाने को भी कह सकती हैं और कुछ टेस्ट करवाने के लिए भी बोल सकती हैं। दोस्तों, अगर आपको कोई समस्या है, मन में आपके कोई भी सवाल है, ऐसे में बिना हिचक के अपनी डॉक्टर से बात ज़रूर करें। आपकी प्रेगनेंसी बिल्कुल हेल्दी चलती रहे, इसके लिए समय समय पर डॉक्टर से जांच ज़रूर करवाएं ताकि अगर किसी भी तरह की कोई समस्या सामने आए तो उसका समय पर इलाज किया जा सके और बाद में आपको किसी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े। दोस्तों, ऐसे में किसी किस्म का तनाव ना लें, क्योंकि तनाव से शिशु पर हानिकारक प्रभाव पड़ता है। ऐसे में हर तरह की चिंता को छोड़कर इस समय का पूरा आनंद लें और आप वही काम करें जिससे कि आपको खुशी मिले। तो अभी के लिए इतना ही। Good bye.